इस वीडियो से हम लोग exception handling के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे exception एक ऐसा problem है जो किसी भी program में चलते वक्त आ सकता है exception आने का अनेकों कारण हो सकता है जैसे कि user invalid data type किया या फिर file जिसको open किया रहा है वो available ही नहों या फिर network connection बीच में ही कट जाया जब communication हो रहा हो या फिर JVM का memory खतम हो जाया और यह out of memory रण करने लगे तो यह सब normal कारण है जो exception lead करता है इन सभी errors में कुछ तो user का गलती होता है और तथा कुछ programmers का mistake भी होता है एक अच्छी प्रोग्राम का यह खासियत होता है कि उसमें user का गलती कम से कम हो जावा प्रोग्रामिंग में exception का तीन major category होता है सबसे पहला exception है checked exception यह एक ऐसा error है जो सधानतह user का error होता है जैसे वैसा file open करना जो available नहों और इस situation में error आएगा जिसे हम लोग checked exception कहते हैं तथा इस तरह के error को हम लोग Java programming में ignore नहीं कर सकते हैं इसको हमेशा हर हाल में हम लोग को fix करना होता है दूसरा जो error का category है वो है runtime exception यह एक ऐसा exception है जो प्रोग्राम के चलते समय आता है तथा इसके आने का अने को कारण हो सकता है जैसे programmer का mistake में लीस में programmer इस तरह के exception को आसानी से fix कर सकते हैं code को change करके यदि example बोला जाया तो इसमें बोला जा सकता है array index out of bond जो आता है जैसे array के limits के size से हम उसमें data जब रखते हैं तो error आता है इन teaser को जब divide करते हैं 0 से या फिर cast करते हैं हम लोग किसी reference को invalid data type में और इन सब situation में हमेशा हम लोग runtime exception देखते हैं जो इसका तीसरा category है वो है errors actually यह कोई exception की तरह तो नहीं होता है लेकिन problem एक ऐसा problem जो ना user का control के अंदर होता है और ना ही programmer के जैसे कि JVM का memory ही खतम हो जाया कोई space नहीं रहे तो उस समय क्या होगा error आएगा जिसको हम लोग errors category में रहते हैं जिसको हम लोग control चाहके भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि memory कब खतम हो सकता है never know यह तीनो exception category का parent java.lang.throwable class होता है इस throwable class के अंदर में दो child class होता है exception class और error class जो error class होता है वो java के सभी errors का parent होता है तथा जो exception class है वो सभी exceptions का parent class होता है तो हम लोग यह देखे कि java में सबसे parent जो class होता है exceptions का वो होता है throwable class इस throwable class के अंदर में बहुत सरा method होता है जिसको हम लोग यूज करते हैं और आने वाले वीडियो में हम लोग frequently इन सब मेथड्स को यूज करेंगे जैसे सबसे पहला मेथड है get message जो इस्टिंग टाइप का होगा दूसरा जो थोड़ोबल टाइप का return करेगा get cause, तीसरा है string get string वो लेगा किस तरह का string error है print stack trace और get stack trace और fill stack trace यह सब मेथड्स को हम लोग आने वाले वीडियो में जब हम लोग exception को डीटेल में पढ़ेंगे तब हम लोग इस methods को भी उसमें प्रोगाम में यूज करते आप देखिएगा तो चलिए अब हम लोग एक sample program देखते हैं और वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि कैसे exception कैसे आ सकता है वहाँ पर हम लोग array index out of bond type का exception देखेंगे और उससे समझेंगे कि कैसे वहाँ से exception throw हो रहा है और फिर अगले वीडियो से हम लोग उसको exception को deal करना सुरू करेंगे अभी आप अपने screen पे एक program देख सकते हैं जो crash program है इस class का नाम है crash इसके अंदर हम लोग main method बनाया है और एक method 1 है एक method 2 है main के अंदर में हम लोग सबसे पहले print करना है inside method 1 और फिर एक array बना रहा है जिसका नाम है values और इसमें हम लोग 1,2,3,4 theta रखें हैं फिर यहाँ पर message प्रिंट हो रहा है invoking method 1 और फिर method 1 को call किया रहा है और value को pass किया रहा है वो value x में आजाएगा x क्या है तो array type है इसका और फिर method 1 में आजाएगा inside method 1 और फिर method 2 को call किया रहा है और method 2 में क्या होगा यह भी x को pass किया रहा है x क्या है तो array है array में क्या है 1,2,3,4 फिर यहाँ पर आजाएगा 1,2,3,4 और फिर होगा inside method 2 और यहाँ पर देखिए एक ध्यान देनवाली बात है यहाँ पर हम लोग index 5 को देख रहे हैं और फिर इसके बाद error के बाद आएगा living method 2 तो जब हम इस program को run करेंगे तो आप यहाँ देखिएगा inside main method आ रहा है invoking method 1 आ रहा है inside method 1 आ रहा है inside method 2 और जब हम जब ही हम लोग देख रहे है inside method 2 के बाद में inside method 2 और यहाँ error आ जा रहा है और यह नहीं आ पा रहा है क्योंकि वहीं पे error खतम हो जा रहा है और error क्या है array index out of bond exception क्या 5 तो आप देख सकते हैं कि कैसे हम यहाँ थोड़ा सा यहाँ पे mistake है ऐसा हम index देखना चाहते हैं जो available नहीं है और यह error दिखा रहा है यहाँ पे exception आ रहा है तो आने वाले वीडियों में हम लोग इसी सब exception को deal करना सिखेंगे कि कैसे किस situation में किस तरह से हम लोग exception को deal करेंगे उमिद है आप यह theoretical part जो exception handling का है वो आप समझ गया होंगे thank you